जिनेंद्र जय भोलेनाथ दोस्तों। आज संडे है और लगभग दोपहर की एक बज गई है, तो मेरा व्यू नहीं आया, बहुत लोगों का व्हाट्सअप आ गया। तो मैं आज आपको सिंपल यहीं पे बता देता हूँ। देखिए, मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है 310 पॉइंट की रेंज में, वो 11 दिन से खेल रहा था। उसके बाद थर्सडे को सडनली ब्रेकआउट आया। थर्सडे जो मंथली एक्सपायरी थी नवंबर महीने की, और कल हमने फिर से 500 के ऊपर क्लोज़ किया, सॉरी फ्राइडे को, कल तो सैटरडे था, तो फ्राइडे को हमने 500 के ऊपर क्लोज़ किया और ये अपने आप में बहुत बड़ी क्लोजिंग है। अब यहाँ से ऑल टाइम हाई हमारा सिर्फ 604 पे है। अब अगली वीक में हमको कैसे चलना चाहिए, क्या करना चाहिए। देखिए, Banknifty में मुझे फ्राइडे को थोड़ी सी एक निगेटिविटी की झलक दिखी, लेकिन निगेटिव नहीं है, ठीक है। और Nifty का अगर बहुत लोग आपको बोलेंगे हैंगिंग मैन बना है डेली चार्ट में, तो बना है डेफिनेटली, लेकिन आप वीकली चार्ट देखो, वहाँ पे बुलिश एनगल्फिंग जैसा चार्ट बना है, कैंडल बना है। तो यहाँ से बुलिश तो है, लेकिन यहाँ सावधानी वाला बुलिश है, क्योंकि हमको Banknifty और Nifty में दोनों में ट्वेंटी ई एम है, स्पेशली Banknifty में ट्वेंटी ई एम है टच किए हुए बहुत दिन हो गया। Nifty तो एक बार उस समय जब 133 गया था अभी, तो वो लगभग ट्वेंटी ई एम के आसपास गया था, लेकिन एग्जैक्टली नहीं गया, ठीक है। और Banknifty तो काफ़ी दिन हो गया ट्वेंटी ई एम से काफ़ी दूर है, तो ये एक संभलना ज़रूरी है हमको। और मार्केट अभी आप, अभी आप, अगर आप देखो तो टू हंड्रेड ई एम से काफ़ी दूर है, तो डिफरेंस काफ़ी ऊंचा है। तो यहाँ पे ओवरबॉट है मार्केट, तेज़ी रहेगी डेफिनेटली है, लेकिन सावधानी वाली तेज़ी है। अब नॉर्मल तेज़ी नहीं है, सावधानी वाली तेज़ी है। तो इसमें आपको करना क्या चाहिए, जैसे ही आपको 400 के नीचे बंद होते हुए दिखे, आप पुट में कन्वर्ट हो जाइए। 400 को आप एक बेंचमार्क मान लीजिए, 400 के नीचे अगर बंद हो रहा है Nifty, आप पुट में स्टार्ट हो जाइए। या फिर जैसे मंडे को अगर नया हाई बना देता है और जो हमारा ब्रेकआउट का टारगेट आ रहा है वो सात सौ बावन आ रहा है, तो सात सौ बावन अगर क्रॉस हो जाता है तो उधर आप अपने कॉल्स काट लीजिए, या फ्यूचर 700 आता है तब भी आप अपने फ्यूचर या कॉल काट लीजिए। और पुट आप देखिएगा जहाँ एक रिवर्सल का साइन दिखे या मेरा वीडियोज़ आए तो आप। और एक खुशखबरी है, बहुत लोगों का रिक्वेस्ट आया था कि सर प्लीज़ आप एक ये आ, हम लोगों को भी ऑप्शन का एक मौका दीजिए। जो वन ईयर का था ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा हमारे लिए। तो मैंने थ्री मंथ्स का ऑप्शन ग्रुप स्टार्ट कर रहा हूँ एक तारीख से, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल फीस है, बहुत ही ज़्यादा। तो जिसको भी ज्वाइन करना रहेगा एक तारीख से स्टार्ट होगी। अपना नाम, अपनी सिटी का नाम, अपनी एक सेल्फी फ़ोटो, अपना नाम, अपनी एक सिटी का नाम, अपनी एक सेल्फी फ़ोटो और nine six three five four seven six seven double eight पे व्हाट्सअप कर दीजिएगा और इंतज़ार करिएगा मेरे जवाब का, हड़बड़ी मत करिएगा, फ़ोन किए तो ब्लॉक भी हो जाओगे। तो ये है। तो मैं ओवरऑल मैं बुलिश हूँ क्योंकि वीकली चार्ट बुलिश है और मुझे लगता है पहले हम ऑल टाइम हाई को क्रॉस करेंगे, उसके बाद ही हम 400 के नीचे क्लोज करेंगे। इंट्राडे में 400 आ सकते हैं लेकिन क्लोज नहीं करेंगे उसके पहले, ये मुझे लगता है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, मेरा पर्सनल बायस तेज़ी पे है, जस्ट because हमने एक ब्रेकआउट दिया after 11 days of consolidation on Thursday, breakout दिया था। That's it. ज़्यादा बड़ी बड़ी बातें नहीं करूँगा। दूसरी सात तारीख को आरबीआई की पॉलिसी का डिसीजन रहेगा सात दिसंबर को, ये एक इम्पोर्टेंट इवेंट है। तेरह तारीख को सीपीआई का यूएसए का डाटा आएगा। चौदह तारीख को दिसंबर की यूएसए में इन्फ्लेशन का अ, जो ये रेट हाइक का डिसीजन होगा, कितना रेट हाइक होगा या नहीं होगा, पचास पॉइंट होगा, पचहत्तर होगा, बीस जो भी होगा। तो ये सारे इवेंट है लाइंड अप है। और दूसरा देखिए, रशिया यूक्रेन का भी टेंशन थोड़ा सा अगेन एक राइजिंग मोड मोड पे है, तो यहाँ पे भी हमको हल्की सी सावधानी रखनी चाहिए। स्पेशली अगर आप फ्यूचर्स में लॉन्ग करते हो तो it is very dangerous in Nifty and Banknifty because you don't know when the fall will come, but it will be a sharp, whenever the fall will come it will be a sharp one, so be careful. या तो अगर फ्यूचर आप कैरी करते हो तो हेज करके करिए, और अगर ऑप्शन में तो you can bear that loss. That's it. Overall I am bullish. मुझे लगता है नया all time high next week में ज़रूर बन जाएगा और शायद हम 750 तक भी आराम से जाएंगे। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।